दुनिया के सारे हलफनामे तो बस किताबों में छपे हैं, बाकी जमाने की सोच तो मेरी टांगों पर टिकी है। नमस्कार, मेरा नाम है श्रुति और आप देख रहे हैं WeJan. जी हाँ, आए दिन कोई ना कोई मंत्री लड़कियों के पहनावे पर सवाल उठाता है। एक बार फिर से यही हुआ है। कर्नाटक के हिजाब मामले के बीच भारतीय जनता पार्टी के विधायक एमपी रेणुकाचार्य ने बुधवार को दावा कर दिया। दावा ये कि बलात्कार के मामले इसलिए बढ़ रहे हैं क्योंकि महिलाओं द्वारा पहने जाने वाले कुछ परिधान यानी कपड़े पुरुषों को उत्तेजित, अंग्रेजी में कहें तो EXCITED कर देते हैं। कॉलेज में पढ़ने के दौरान छात्राओं को ऐसे परिधान पहनने चाहिए जिससे उनका पूरा शरीर ढका रहे। विधायक को फिर शायद याद आ गया होगा कि भैया ऊपर से डोज मिल सकती है और विवाद भी पैदा हो सकता है। बस फट से कह दिया कि अगर मेरे बयान से महिलाओं को ठेस पहुंचती हो तो मैं महिलाओं से माफी मांगता हूं, क्योंकि हमारे देश में महिलाओं की इज्जत है, हम उन्हें मां की तरह सम्मान देते हैं। हाँ, वो बात अलग है कि सम्मान देने के बावजूद महिलाओं के लिए ऐसी टिप्पणी करते हैं। अब आपको बताते हैं कि उन्होंने ऐसा बयान कब दिया। दरअसल कुछ दिनों पहले प्रियंका गांधी ने Karnataka हिजाब विवाद के मामले में ट्वीट कर कहा था, आपको याद होगा, उन्होंने कहा था, चाहे वह बिकनी हो, घूंघट हो, जींस हो या हिजाब हो, यह फैसला करने का अधिकार महिलाओं का है कि उन्हें क्या पहनना है। इस अधिकार की गारंटी भारतीय संविधान ने दी है। महिलाओं का उत्पीड़न बंद करो। बस फिर क्या था, माननीय विधायक जी को गुस्सा आ गया और उन्होंने ऐसा बयान दे दिया। विधायक जी ने वाड्रा से अपना बयान वापस लेने और छात्राओं और महिलाओं से माफी मांगने की भी मांग की थी। Congress पार्टी की नेता supriyasule ने इस मुद्दे को संसद में उठाया। उन्होंने भाजपा विधायक के उस बयान को शर्मनाक बताया और इसके साथ ही उन्होंने भाजपा पर नैतिक और वैचारिक पुलिसिंग करने का आरोप भी लगाया। उन्होंने आगे कहा कि अगर हिजाब पहना जाए तो भाजपा को समस्या है, यदि कोई अन्य कपड़े पहनता है तो भी उन्हें समस्या है। भाजपा विधायक के इस बयान की निंदा होनी चाहिए, हमें इसे कतई सहन नहीं करना चाहिए। वहीं एनसीपी नेता ने भी संसद में कहा कि हम किसी के परिधान को देखकर उसके चरित्र के बारे में अनुमान नहीं लगा सकते हैं, यदि कोई ऐसा करता है तो यह गलत है। आपको बता दें, भाजपा विधायक रेणुकाचार्य कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई के राजनीतिक सचिव भी हैं। बहरहाल, आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं? क्या इस प्रकार का बयान किसी विधायक मंत्री के मुंह से शोभा देता है क्या? क्या ऐसे बयानों से रेपिस्टों का मन नहीं बढ़ेगा? क्या वो नहीं सोचेंगे कि मंत्री विधायक भी ऐसी सोच रखते ही हैं, फिर हम दुष्कर्म कर निकल जाएं, किसी को क्या ही फर्क पड़ेगा। नमस्कार।
ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें WeJan.